स्पष्टता को अपने जीवन में लाकर शामिल करने के साथ साथ इसे अपनी जीवनचर्या में, दिनचर्या में हिस्सा बना लिया जाए और अपने मन से, वाणी से और कर्म से स्पष्टता को अपनाने का सफल प्रयास कर लिया जाए तो एक से एक बड़े रहस्यों को, एक से एक बड़ी जटिलताओं को, उलझनों को आसानी से सुलझाया जा सकता है। जो स्पष्ट होगा वह साफ होगा, जो स्पष्ट होगा वह निर्मल होगा, जो स्पष्ट होगा वो निर्विकार होगा और जो स्पष्ट होगा वह साफ सुथरा होगा। जो स्पष्ट होगा वही सत्य होगा। जो स्पष्ट है वही न्याय है। जो स्पष्ट है वही धर्म है। स्पष्टता ही ईमानदारी, मानवता और शांति, अहिंसा का स्रोत है, रास्ता है और परिणाम भी है। इनके विपरीत यदि विचार किया जाए तो वह अस्वीकार्य होगा, वह स्वीकारने योग्य नहीं होगा। और यदि जो स्वीकारने योग्य नहीं है उसे जबरन स्वीकारने की कोशिश होगी तो अनर्थ होगा, और जहां पर अनर्थ होगा वहां पर अगणित विकार होंगे, अगणित उलझने होंगी, अगणित समस्याएं होंगी, अगणित जटिलताएं, परेशानियां, तकलीफें होंगी। स्पष्टता को स्वीकार करके सब समस्याएं हल हो सकती हैं।